The Dastak 24 channel का स्वागत है। छठ मैया पूजा के यहाँ पर पहुँचे हैं और यहाँ पर काफ़ी लोग खड़े हुए हैं, छठ मैया के पूजा करने के लिए आए हुए हैं यहाँ पर। इनसे थोड़ा जानकारी लेंगे। और भाई साहब, सबसे पहले अपना परिचय दीजिए।
हाँ नमस्कार, मैं राजीव कुमार मिश्रा हूँ। यहाँ छठ पर्व मनाने के लिए आए हैं जमुना किनारे। और छठ पूजा, जैसे अधिकतर लोग का सवाल रहता है छठ पूजा क्यों मनाते हैं, तो ये जो है सतयुग टाइम से चला हुआ आ रहा है। और कश्यप ऋषि थे, उनके पुत्र और पुत्रवधु दोनों मिलकर उन्होंने और ये पर्व मनाया था। और काफ़ी मतलब जीवन में उन्होंने अच्छ तरह का चीज़ है। जैसे ये पर्व में जितने भी सामग्री यूज होता है, सामग्री लगता है, प्रसाद बनता है, वो सारा का सारा जैसे आज प्राकृतिक रूप से बनता है। इसका छोटा से छोटा जो शुरुआत होता है वो प्राकृतिक रूप से है। जैसे आटा है तो सबसे पहले उस गेहूं का ध्यान रखा जाता है, अच्छा क्वालिटी का गेहूं लेंगे, उसको धोएंगे, पवित्रता का ध्यान रखा जाता है, बहुत कुछ ध्यान रखा जाता है।
मतलब इससे संदेश, मतलब लोगों में इससे फ़ायदा क्या है?
फ़ायदा यह है कि जो प्रसाद है, प्रसाद का भी क्वालिटी आजकल ठीक नहीं है, वो ठीक करें। और इसमें एक और आता है सतयुग से कि जो हम पूजा पाठ करते हैं उसमें हमारा जो मन है अंदर से बिल्कुल तैयार होना चाहिए और एक एक छोटे छोटे चीज़ को भी ध्यान रखना चाहिए, तो उसका पूर्ण लाभ का प्राप्त होता है।
उन्होंने नहीं बताया। हर इंसान उगते सूरज को सब प्रणाम करते हैं, लेकिन डूबते हुए सूरज को अगर कोई प्रणाम करता है तो वो छठ परवैतीन, क्योंकि ये अध्यात्म में चले आ रहा है कि उगते हुए सूरज को हर कोई प्रणाम करता है, लेकिन डूबते हुए सूरज को कोई प्रणाम नहीं करता। इसमें क्या है कि डूबते हुए सूरज को भी प्रणाम करते हैं। तो सबसे बड़ी खासियत है कि उगते हुए सूरज को प्रणाम करना और डूबते हुए सूरज को प्रणाम करना। दूसरा फायदा क्या है कि स्वच्छता को इतना ध्यान रखा जाता है कि एक भी चीज़ बिना स्वच्छ किए हुए कोई भी, मतलब पुआ पकवान से लेके आपका खीर रसिया, एकदम शुद्धता का 100% ख्याल रखा जाता है।
हमें तो यहाँ पे काफ़ी लोग ये देखते हैं कि पूरे जमुना के किनारे बहुत सारी पर्व के बाद गंदगी नज़र दिखाई देती है। यहाँ पे नारियल गोला ये जमुना पूरा गंदा कर देते हैं। इससे मतलब क्या लोगों को जानना चाहिए?
देखिए अब नहीं, ये तो जमुना तो गंदा होती है, इस चीज़ को मैं भी मानता हूँ, लेकिन स्वयं को ये जो व्यक्ति यहाँ पे छठ मनाने आते हैं स्वयं को ये ध्यान रखें कि सफाई सबसे पहला प्रायोरिटी है, क्योंकि छठ पूजा भी सफाई के हिसाब से ही मनाया जाता है। क्योंकि जब तक नहीं, हम लोग देखिए, हम लोग तो जहाँ पे गंदगी होगी उसको तो हमेशा सफाई करने के लिए हमेशा चेष्टा बनाए रखते हैं और सफाई करते भी हैं और करेंगे भी।
तो आपने इसमें क्या कदम उठाया है?
लेकिन रह गई बात कि और भाइयों से मेरी अनुरोध।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं।